हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा मैथ्स या गणित पढ़ लेते हैं। तो मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा और अपने मन में आप जवाब सोच के रखिएगा। अगर मैं आपको बोलूं कि 1 लाख रुपए को 100 से गुना करें तो कितना होगा, आप बोलेंगे 1 करोड़ रुपए। ठीक है, अब अगर आपको मैं बोलूं कि 1 करोड़ को 100 से गुना करेंगे तो कितने होंगे, आप बोलेंगे 100 करोड़। अब मैं बोलूं कि 100 करोड़ को अगर 100 से गुना करेंगे तो कितने होंगे, तो आप बोलेंगे 10,000 करोड़। और 10,000 करोड़ को अगर हम 100 से गुना करेंगे तो सर चकरा गया ना, तो होंगे वो 10 लाख करोड़। और 10 लाख करोड़ को अगर हम 10 से गुना करेंगे तो होगा जो हमारे Gati Shakti Master Plan का बजट है 100 लाख करोड़ रुपए। तो इतना बड़ा अमाउंट का जो हमारा Gati Shakti Master Plan क्या है, जिसे 2021 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था, ब्रिज, हाईवे, वाटरवेज ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड, इसके बारे में आपको जानना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो इस वीडियो में कंप्लीट डिस्कस करेंगे कि Gati Shakti Plan है क्या। हेलो दोस्तों, welcome to Bridge Construction Training Institute. मैं engineer Gaurav Sahu, corporate trainer, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहने वाला है Gati Shakti Master Plan के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं कि Gati Shakti Master Plan आखिर है क्या। तो Gati Shakti Master Plan का जो हमारा एम है, जो मेन एम है, वो है हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को इतना डेवलप करना कि हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो कम हो जाए, जिसकी शुरुआत गवर्नमेंट ने की थी 2021 में। तो इसमें क्या क्या इंक्लूड रहने वाला है, क्यों इसकी जरूरत पड़ी, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जितने भी हमारे रोड्स, हाईवे, ब्रिजेस जो हमारी सिविल इंजीनियरिंग के अंदर आते हैं, ये इससे हमारे इंडिया के या किसी भी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहती है। कैसे? अगर आपके देश का इंफ्रास्ट्रक्चर काफी अच्छा डेवलप्ड है तो उसका यहाँ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट काफी ज्यादा कम आएगा। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम आएगा तो चीजों की रेट कम रहेगी, चीजों की रेट कम रहेगी तो लोगों को महंगाई कम पड़ेगी, जिससे हमारी इकोनॉमी का ग्रोथ होगा। इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट काफी ज्यादा प्रायोरिटी में रखा गया है। तो इसकी क्यों जरूरत पड़ी? आप सभी को पता है हमारे देश की खस्ता हालत, इंफ्रास्ट्रक्चर की कंडीशन। तो ऐसे में हम अगर ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो जो कि लगभग लगभग 35 से 40 रुपए पर किलो की कॉस्टिंग हमें आती थी, वो रिड्यूस होकर उस गवर्नमेंट का एम है 5 रुपए से लेकर 7 रुपए तक लेकर आया। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा सिग्निफिकेंट डिफरेंस है। तो ये कैसे होगा? तो इसके लिए हमें सब कुछ डेवलप करना पड़ेगा, बैक टू the basics. मतलब कि हमें अपने रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना पड़ेगा, हमें इतना स्मूथ करना पड़ेगा कि हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्टिंग है, जो टाइम लगने वाली है, वो कम हो जाए। अब टाइमिंग कम लगेगी तो ऑलरेडी हमारी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम रहेगी, स्पीड बढ़ेगी तो हमारी जो फ्यूल कंजप्शन है वो कम होगी। साथ ही साथ हमारी जो एयर ट्रेवल की जो कॉस्टिंग है उसे भी कम करना पड़ेगा। साथ ही साथ इन दोनों से ज्यादा जो हमारी ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट सबसे कम आती है, जिसमें वो है हमारा ट्रेन। ट्रेन में जो हमारी फ्रेट कैरियर्स रहती है, फ्रेट ट्रेन रहती है, उसकी भी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट यूं तो रोड और फ्लाइट से काफी कम है, उसे भी रिड्यूस करके काफी नीचे लेकर आना है अगर हम अपनी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ को देखना चाहते हैं। अगर मैं आपको कहूँ एक और मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है जो इन तीनों से भी सस्ता पड़ता है, वो होता है हमारा वाटरवेज। अब वाटरवेज आप बोलेंगे समंदर में बड़े बड़े शिप्स तो देखे होंगे आपने, बट इंटरनली अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंटरनली इंडिया में भी काफी सारे ऐसे रिवर्स हैं जहां से आप वाटरवेज के जरिए या छोटे नाव के जरिए भी ट्रांसपोर्टेशन करवा सकते हैं गुड्स एंड सर्विसेज का। तो इस प्लान में क्या क्या इंक्लूडेड है आइए जानते हैं। तो सबसे पहले हमारा आता है to integrate India's infrastructure system, मतलब कि जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम है, जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल बताऊं इंटीग्रेट करने से क्या मतलब है, अगर हम दूसरे बाहर देश से माल लेकर आ रहे हैं तो कहां से लेके आएंगे, एक बड़े शिप से समंदर के रास्ते लेकर आएंगे। समंदर से आप जब लेकर आएंगे तो वहां पे एक वेयर हाउस में उसे स्टोर किया जाएगा। वेयर हाउस में स्टोर करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे, या तो आप ट्रेन के जरिए पूरे देश में भिजवा दीजिए जहां जहां उसकी नीड है, या तो आप ट्रक्स के जरिए भिजवाएंगे। ये दोनों ही ऑप्शन आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। उसके बाद में हो सकता है अगर वहां पे रिवर्स मौजूद है तो रिवर्स में वाटरवेज के थ्रू भी आप भिजवा सकते हैं। तो ये सारा जो सिस्टम है, एक जो हमारी शिप समंदर से पोर्ट तक आई, पोर्ट से हमारे ट्रेन फ्रेट में, या तो हमारे ट्रक सिस्टम, तो ये सभी को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। मतलब इस तरीके से इंटीग्रेट करना है कि हमारी जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, जो लॉजिस्टिक की कॉस्ट है, वो कम से कम है। अब कम से कम कैसे है कि हमारी जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, जो हमारी रोड्स, हाईवे, एक्सप्रेसवे जो आज के टाइम पे बन रहा है, क्यों बन रहा है? क्योंकि हमें ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्टिंग कम करनी है, जो हमारा ट्रैवल टाइम है उसे कम करना है। इससे डायरेक्टली हमारे फ्यूल कंजम्पशन कम होगी और इससे हमारा जो लॉजिस्टिक का कॉस्ट है ये भी कम होगा। इसके बाद जो नेक्स्ट जो टॉपिक आता है टू रिड्यूस ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, जो मैंने आपको बताया ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट से ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारा जॉब इन्वॉल्वमेंट और साथ ही साथ हमारा जो जॉब क्रिएशन है वो भी इससे डायरेक्टली लिंक्ड होता है। साथ ही साथ हमारी कंट्री की इकोनॉमिक ग्रोथ भी इसी के जरिए होती है। नेक्स्ट आता है टू बूस्ट इकोनॉमिक ग्रोथ, जैसे कि मैंने आपको बताया। उसके बाद इंक्रीज जॉब क्रिएशन, इसके जरिए ही जॉब क्रिएशन इंक्रीज होगी। अगर इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा, इतना ज्यादा अगर हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी तो उसके जरिए ही हमारा जॉब क्रिएशन भी होगा सब सेक्शन में। उसके बाद आता है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट। अब प्राइवेट इन्वेस्टमेंट दो तरीके के होते हैं। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट एक तो हमारा जो बाहर कंट्रीज से आती है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन से आती है। दूसरा जो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट हमारे कंट्रीज की ही बड़ी बड़ी कंपनीज या प्राइवेट प्लेयर्स करते हैं, उसे हम प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कहते हैं। बट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कब होगा? कोई भी अपनी फैक्ट्री क्यों सेटअप करेगा हमारे देश में? वो तभी सेटअप करेगा जब उसके फैक्ट्री तक लाने के लिए माल सस्ते में आ रहा हो, क्योंकि सस्ते में माल आएगा तो उसका प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा, प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा, साथ ही साथ उसके प्रोडक्ट की अगर कॉस्टिंग कम रहेगी तो लोगों तक ज्यादा से ज्यादा पहुंचेगा, उसके लिए वो प्रॉफिट दिखेगा। बट अगर उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है इंफ्रास्ट्रक्चर, ये अगर ठीक तरीके से नहीं रहेगा तो हमारी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी, जॉब क्रिएशन नहीं हो पाएगी, इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो इसलिए सबसे अहम जो हमारी कड़ी है, जो हमारा फर्स्ट नंबर का है, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम। तो इसी कड़ी में Gati Shakti Master Plan को लाया गया है ताकि हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट दिया जा सके। तो इसमें क्या क्या इंक्लूड रहेगा? तो सबसे पहले ये कॉम्प्रिहेंसिव प्लान है, मतलब कि जितने भी वे ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है हमारे लॉजिस्टिक्स है, चाहे वो एयरप्लेन हो, चाहे हमारे रोडवेज हो, एयरवेज हो या वाटरवेज हो, सभी को इसमें इंक्लूड किया है। सबके लिए ही इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारा ये एक डाटा ड्रिवन और या इंटीग्रेटेड या इंटरकनेक्टेड प्लान होने वाला है, जिसमें कंप्यूटर की मदद से या डिजिटल प्लेटफॉर्म की मदद से ये देखा जाएगा कि किस मोड से आपको ट्रांसपोर्टेशन या लॉजिस्टिक करने से आपको सबसे ज्यादा सस्ता पड़ने वाला है। तो इस तरीके का एक डिजिटल प्लेटफॉर्म भी बिल्ड किया जाएगा कि फॉर एग्जाम्पल अगर आपको विशाखापट्टनम पोर्ट से कर्नाटका के बेंगलोर तक माल पहुंचाना है तो ये प्लेटफॉर्म आपको बताएगा कि कौन सा मोड आपके लिए सबसे ज्यादा सस्ता रहने वाला है। नेक्स्ट इसमें जो ध्यान देने वाली बात है कि इसमें कोलैबोरेशन रहेगी जो डिफरेंट मिनिस्ट्रीज है, जैसे कि आप सभी को पता है PWD, CPWD, NHAI, ministry of road and highway, तो इतनी सारी हमारी मिनिस्ट्रीज अलग अलग अपने में वर्क करती थी। तो इसकी वजह से क्या होता था, जैसे कि आप सब ने तो मजाक मजाक में देखा ही होगा कि पहले हमारे यहाँ रोड बनाई जाती है, रोड बनाने के बाद जैसे उसका उद्घाटन होता है उसे वापस खोद दिया जाता है। उसके बाद बोलते हैं कि उस पर हमने केबल डालना भूल गए, फिर केबल डालने के लिए हम फिर खुदाई करते हैं, उसे फिर रोड बनाते हैं, उसके बाद फिर उसे खोद देते, बोलते हैं कि हम तो पानी की पाइप डालना भूल गए। तो ऐसा क्यों होता है? तो ये लैक ऑफ कम्युनिकेशन की वजह से होता है। फॉर एग्जाम्पल PWD यहाँ पे अगर एक रोड बना रही है तो वो अपना रोड का काम कंप्लीट करके चले जाएगी, कल को CPWD आएगी या NHAI कहेगी कि हमें यहाँ पे दूसरा प्रोजेक्ट करना है, यहाँ हमें पाइप डालनी थी, या वाटर की मिनिस्ट्री आकर कहेगी हमें तो पाइप लाइन करनी थी, बट उन्हें तो आइडिया ही नहीं था कि यहाँ पे रोड बन रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ये मिसकम्युनिकेशन क्यों हो रही है? तो ये इस मिसकम्युनिकेशन और wastage of tax payers money, इस चीज को एलिमिनेट करने के लिए ही यहाँ पे इस चीज को इंटीग्रेट किया जाएगा। अगर कहीं पे भी कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है तो उसकी इंफॉर्मेशन सारी मिनिस्ट्रीज को मिल जाएगी कि यहाँ पे प्रोजेक्ट स्टार्ट होने वाला है, आपको जो जो चीज इसमें करनी है विद the every step, मतलब जैसे जैसे स्टेप इंक्लूड हो रहा है आपका काम आ रहा है तो उसे उसी टाइम पे करिए। एक बार कंप्लीट होने के बाद इसे ऐसा नहीं किया जाएगा। अगर आपने उस टाइम पे उसे सही तरीके से नहीं किया तो आपके ऊपर पेनल्टी भी लग सकती है। नेक्स्ट आता है हमारा प्राइवेट सेक्टर फ्रेंडली, मतलब कि किसी भी कंट्री को अगर ग्रोथ करना है तो प्राइवेट सेक्टर फ्रेंडली होना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट के पास एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ मनी है, उसे मनी रेज करना है तो कहां से करेगी? तो प्राइवेट पार्टनर्स, जो प्राइवेट कंपनीज है, जैसे कि हमारी टाटाज हो गई, रिलायंस हो गई, ऐसी बड़ी बड़ी प्राइवेट प्लेयर्स से ही पैसे जनरेट किया जा सकते हैं। तो इसे इस प्लान को इस तरीके से इंटीग्रेट किया गया कि प्राइवेट पार्टनर्स के लिए काफी ज्यादा फ्रेंडली रहे, उनके लिए प्रॉफिटेबल रहे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं रिड्यूस ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। जैसे कि हमने पहले बात किया कि इसका मेन गोल है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को कम करना, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करके, जिससे हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। उसके बाद हमारी जॉब क्रिएशन होगी। इकोनॉमिक ग्रोथ होती है तो ही जॉब क्रिएशन होती है। आप सभी को पता है ट्रेड और इन्वेस्टमेंट का सेंटर हमें बनना है अपनी कंट्री को। हर एक जो मेजर सिटीज है, जो उभरती हुई सिटीज है, उसे भी इंप्रूव करना है फैक्ट्रीज और प्राइवेट प्लेयर्स को स्टैब्लिश करने के साथ साथ। नेक्स्ट आता है हमारा ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस, जो अब तक इंडिया लैग कर रहा था, पीछे रह रहा था, उसमें हमें आगे बढ़कर लेकर आना है। वो कैसे होगा? प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, जॉब क्रिएशन और इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ। हमें ग्लोबल लेवल पर कंट्रीज जैसे कि चाइना, यूएसए, यूनाइटेड किंगडम ऐसी कंट्रीज के साथ कंपीट करना है, तो उसके लिए ये एक मास्टर प्लान कह सकते हैं आप। तो दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या क्या बेनिफिट्स इससे आने वाले हैं, Gati Shakti Plan जो कि लगभग 100 लाख करोड़ रुपए का प्लान है, तो इससे क्या क्या बूस्ट हमें मिलने वाली कंट्री को। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंटीग्रेटेड है, वन बाय वन इस पे डिपेंडेंट है। तो कैसे, सबसे पहले हमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट रिड्यूस करना पड़ेगा, जिससे कि हमारी जो ग्लोबल हम जिसे कंपीट करने कंट्रीज से America, Australia, United Kingdom, China, उसके बाद हमें इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। उससे इकोनॉमिक ग्रोथ से हमें क्या फायदा मिलेगा, हमारी जॉब क्रिएशन होगी, जॉब क्रिएशन होगी तो हमारे पास पैसे और ज्यादा आएंगी, हमारी स्पेंडिंग पावर बढ़ेगी और इससे हमारी ट्रेड और इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगी। तो ये सारे फायदे हमारे होने वाले Gati Shakti Master Plan के जरिए। तो इसके बारे में आप बिल्कुल ध्यान रखिए, क्योंकि ये प्लान ऑलरेडी एक्शन में है और इसमें काफी ज्यादा जॉब क्रिएशन होने वाली है। स्पेशली ये प्लान जो इतना बड़ा इंडिया का बहुत बड़ा मास्टर प्लान है, ये स्पेशली सिविल से ही रिलेटेड है। सिविल से रिलेटेड कैसे? क्योंकि इसमें हाईवे बनने वाले, ब्रिजेस बनने वाले हैं और हर तरह का ट्रांसपोर्टेशन जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंप्रूव होने वाला है, न्यू लेवल पे ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट्स बनने वाले हैं। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना तो आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे हमें काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहने के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। जाते जाते मैं बस कहना चाहूंगा, करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। Until then, thank you so much.